भारत कृषि प्रधान देश है और यहाँ की लगभग पैंसठ प्रतिशत जनसंख्या आजीविका निर्वहन के लिए कृषि कार्यों पर निर्भर है। पहले खेतों में रासायनिक पदार्थों का उपयोग नहीं किया जाता था, लेकिन बढ़ती जनसंख्या और ज़्यादा मात्रा में अन्न की मांग बढ़ने के कारण धीरे धीरे लोगों ने कृषि उत्पादन बढ़ाने के लिए रासायनिक उर्वरकों का प्रयोग करना प्रारंभ कर दिया। रासायनिक खादों के उपयोग से उत्पादन की मात्रा तो बढ़ जाती है, परंतु इससे भूमि की उपजाऊ शक्ति निरंतर कम होती जा रही है। इसके साथ ही प्रतिदिन लोग नई नई बीमारियों से ग्रसित हो रहे हैं और पर्यावरण संतुलन भी बिगड़ता जा रहा है। जैविक कृषि को बढ़ावा देने के लिए सरकार द्वारा निरंतर प्रयास जारी है, लेकिन आज भी ज़्यादातर किसानों की खेती रासायनिक खादों पर ही निर्भर है। CHAPRA जिले के बनियापुर प्रखंड के कराह गांव के ऐसे भी किसान हैं जो आज पूरी तरह से जैविक खेती करते हैं और उसके लिए वो वर्मी कंपोस्ट के माध्यम से जैविक खाद तैयार करते हैं और अन्य लोगों को भी जैविक खाद से खेती करने के लिए प्रेरित भी करते हैं। CHAPRA की कराह गांव के किसान रामेश्वर सिंह का पूरा परिवार कृषि पर निर्भर है और जैविक खेती को माध्यम बनाकर किसान रामेश्वर सिंह ने खेती को ही रोजगार बना डाला है। रामेश्वर सिंह बताते हैं कि जैविक खेती से खेतों की उर्वरक क्षमता, उत्पादन क्षमता बढ़ती है। जैविक खाद से तैयार फसलों में प्राकृतिक सुगंध आती है, इसमें पौष्टिकता है और इससे इम्यूनिटी बढ़ती है, जबकि रासायनिक खादों से तैयार फसल जहरीला और शरीर के लिए नुकसानदायक है।
जैविक खेती करें, जैविक द्वारा अगर फसल उगाएं तो हम खुद स्वस्थ रह सकते हैं। हमारे खेत का जो भी फसल जाएगा, आलू, गेहूँ, केला, जो भी फसल सब्जी जाएगा, वो और लोगों को तो स्वस्थ रखेगा ही ना। तो इससे क्या है, जैविक खेती में क्या है कि आपको खेत की उर्वरा शक्ति बरकरार रहती है। इसके बाद आने वाले जो जनरेशन है उनके लिए खेत सुरक्षित रहेगा। फर्टिलाइज़र का प्रयोग जो हम लोग कर रहे हैं तो इसमें डीएपी और फर्टिलाइज़र का एक परत सा जम जाता है जो ज़मीन को बंजर कर रहा है। अब इस खेत में जहाँ भी जाइएगा, जैविक खेती जो होगा उस खेत में आप जब बारिश का पानी गिरेगा तो उस खेत में एक घंटा के बाद पानी नहीं रहेगा, क्योंकि इसमें वर्मी कंपोस्ट का प्रयोग किया गया है। इसमें आपको केचुआ है, वह ज़मीन को जो है सो जाल जैसा कर दिया है। और बगल में जाइए, हमारे पहले ये आलू का खेती किए हैं पंद्रह दिन पहले, उनके आलू का ग्रोथ देख लीजिए और मेरे आलू का ग्रोथ देख लीजिए।
तो आप कितने प्रकार की खेतियाँ करते हैं और कैसे कैसे करते हैं?
हम तो वैसे हमारा मुख्य खेती केला और उसके बाद इस सीज़न में आलू, टमाटर, गोभी, मतलब हरा सब्जी की भी खेती हम करते हैं।
तो सारी खेती जैविक से ही करते हैं।
सब खेती जैविक से करते हैं।
यदि ऐसे ही किसान लगातार रासायनिक खादों का प्रयोग करते रहे तो आने वाले समय में धरती बंजर हो जाएगी और आने वाली पीढ़ी खेतों से अनाज नहीं उगा पाएंगे। इसलिए खेतों को बचाना है तो किसानों को जैविक खादों का उपयोग शुरू कर देना चाहिए। जैविक खाद रासायनिक खादों से सस्ती भी है और खेतों के लिए वरदान भी है।
किसानों की आय दोगुनी करने के लिए सरकार चाहे जितने भी प्रयास कर ले, लेकिन धरातल पर जब तक आप खुद कुछ करने के लिए तत्पर नहीं होंगे तब तक कुछ नहीं हो सकता। जैविक खेती का कारनामा देखिए कि हर जगह पे देखिए एक साथ दो दो पौधे लगाए गए हैं। यह कारनामा जैविक खेती से ही संभव है कि एक साथ दो दो फल निकल रहे हैं, नहीं तो रासायनिक खादों से ऐसा संभव नहीं है।
हम ऑर्गेनिक ही खेती करते हैं। इससे देखिए फ़ायदा क्या है कि अगर हम जैविक खाद इसमें लगाते हैं, जितना का हम डीएपी खरीदेंगे, पोटास खरीदेंगे, कैल्शियम खरीदेंगे, उसके ही लागत से कम में हम जैविक खेती करेंगे।
इनका मानना है कि जैविक खेती करने से जो खेतों की उर्वरक क्षमता होती है वो बढ़ती है और जो रासायनिक खादों से खेतों में जो परत जम जाते हैं और जो भूमि बंजर होने की जो संभावनाएं हैं उससे किसानों को समझना होगा और जैविक खादों से ही खेती करना होगा ताकि आने वाली पीढ़ी को हम उन्नत खेती दे सकें।